Hello everyone, my name is SRPay and welcome back to another case study with me. आज का जो केस है I think इसके बारे में तुम लोगों ने पहले सुना होगा। 2006 से 2007 तक ये बहुत ही भयानक केस निठारी India से हमारे सामने आया, जिसने पूरे India को ये सोचने पे मजबूर कर दिया था कि हमारे नेबरहुड में क्या चल रहा है। और इस केस का आफ्टरमैथ ऐसा था कि लोग Noida पुलिस पर शक करने लगे थे। This video just like my other videos is not getting monetise, तो मैं अपने आप को प्लग करना चाहता हूँ पे। मेरा सेकेंड Single, मेरा सेकेंड गाना JAANA, मेरा सेकेंड गाना JAANA अब हर प्लेटफॉर्म पे आ चुका है। This is an R and B song and अगर आपको मेरी आवाज़ पसंद है या फिर अगर आपको ये चीज़ पता है कि मैं गाने गाता हूँ, then I am hundred percent sure कि आपको ये गाना पसंद आएगा। So please give me a chance, please go listen to my song and ये हर एक प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है अभी। And here is a snippet of this song.
तू मेरे जाना, तू मेरे जाना, ताना बाना, ताना बाना यार। तू मेरे जाना, तू मेरे जाना, ताना बाना, ताना बाना यार।
आगे मैंने कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दे रखा है, तो मैं आप वहाँ पे जाकर सुन सकते हो उसे, या फिर मेरे डिस्क्रिप्शन में भी होगा। नहीं तो Spotify में जाके बस shrinkhal लिख लो, I am pretty sure you will get it there. Also talking about monetization, मेरी पिछली 10 वीडियो में से सिर्फ एक वीडियो मोनेटाइज है। मैं इसमें कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ये रहा मेरा स्क्रीनशॉट। एंड अगर आपको मेरे पे विश्वास नहीं है तो आप खुद उन वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हैं। I think in total मेरे पूरे यूट्यूब चैनल पे सिर्फ 7 वीडियोस मोनेटाइज हैं। एंड मैंने बहुत ज़्यादा सोचा इस बारे में, मैंने बहुत सारे यूट्यूबर से भी बात करी इस बारे में, but I don't think that I will leave true crime. पर इन केसेस को बनाने में, इन केसेस के बारे में रिसर्च करने में एंड ये वीडियोज़ बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड हो रहा है and I need to find a solution for that thing. It does feel really weird talking about money, but, uh, yeah, I have to find a solution. So I'm just giving you guys a heads up कि maybe शायद से इस चैनल पे कुछ, uh, sponsors होंगे, maybe, or else I will find something else. So hopefully you guys won't mind that thing, क्योंकि मैं अभी तक सारी वीडियोस बिना स्पॉन्सर के कर रहा था और जो मेरा एक स्पॉन्सर था उसके लिए you guys were happy, but मैंने, <laughs> मैंने दोबारा नहीं करा sponsor. So hopefully you guys will understand where I'm coming from. Uh, so कुछ आने वाले हफ्तों में please be on lookout. And अगर आपको मुझे अभी सपोर्ट करना है then just like all of my videos and go listen my song. Yeah, that's the best thing you can do right now. But with that out of the way, let's learn a little more about today's case revolving around Nithari Kand. 2005 June, Nithari, Sector 31, Noida के पास निठारी गांव है, जिसके एक साइड तो पॉश अच्छे मकान है और एक गेटेड कम्युनिटी है Sector 31 की, पर उधर ही दूसरे साइड यहाँ पर स्लम्स और कच्चे मकान हैं जहाँ वर्किंग क्लास या फिर मजदूर रहते हैं। पर निठारी में 2003 से, 2005 से नहीं 2003 से कुछ मिसिंग बच्चों की रिपोर्ट्स आई और ये बच्चों का नंबर था 16 से लेके 20 तक। मैंने निठारी के बहुत सारे रिपोर्ट्स देखे हैं, पर सभी उसमें लोग ये बोलते हैं कि 2005 से बच्चों का गायब होना शुरू हुआ था, which is just not true. ये 2003 से हो रहा था। इन बच्चों की एज रेंज 16 से 17 साल की थी और ज़्यादातर बच्चे इसमें निठारी के स्लम्स एरिया से आते थे और इनमें से एक भी खोया हुआ बच्चा कभी घर वापस नहीं आया। Now you must be wondering this thing कि पुलिस ने क्या करा, कभी भी उन्होंने इन बच्चों को ढूंढा नहीं क्या? वेल, यहाँ पे हुआ ये कि स्लम्स और लोअर क्लास होने की वजह से जब भी कोई पेरेंट अपने बच्चों की मिसिंग रिपोर्ट लिखाने पुलिस वालों पे जाते या फिर वो उन पे कंप्लेन करने जाते कि हमारा बच्चा खो गया, इतने दिन हो गए हैं, ऐसा सब कुछ, तो पुलिस उन लोगों को अनसुना कर देती थी और उन्हें वापस घर भेज देती थी। क्योंकि ये सीधी और साफ बात है कि यहाँ के लोग गरीब थे, जो कि मिस्त्री, ऑटो चलाने का काम या फिर ऐसे काम करते थे जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली वाले लोग नहीं करते हैं। तो पुलिस उन्हें वैल्यू नहीं करती थी। उन्हें ये कहकर भगा दिया जाता था कि तुम्हारे स्लम्स में बच्चे हमेशा घूमते रहते हैं, वो कहीं गए होंगे, कुछ दिनों में वापस आ जाएंगे। Which was true in some cases but not all. Also slums में कुछ केसेस में ऐसा होता था कि बच्चे खुद ही अपने घर से तंग आकर यहाँ से भाग जाते थे। So in some parts Noida police was right about this thing, पर फिर भी पुलिस ने किसी भी, नॉट इवन अ सिंगल, यहाँ पर किसी भी कंप्लेंट को नहीं लिखा। तो करीब दो साल तक बच्चे गायब होने के बाद अचानक से एक और केस निठारी में सामने आया। फरवरी 2005, रिम्पा हल्दर, एक 14 साल की बच्ची निठारी के Sector-31 के पास से गायब हो गई। उसके पेरेंट्स ने उसे ढूंढने की बहुत कोशिश करी पर वो लड़की उन्हें कहीं भी नहीं मिली। तो उन्होंने पुलिस पर जाने की कोशिश करी पर उन्हें वहां से भगा दिया गया था सेम रीजन देके। रिम्पा के डैड एक सिंपल वर्कर थे, इसलिए उन्हें वहां से भगा दिया गया था। इसीलिए बहुत बार पुलिस से मिन्नत करने के बाद भी जब उन्होंने कुछ नहीं करा तो रिम्पा के पेरेंट्स ने हार मान दी और उन्होंने अपनी बेटी को ढूंढना बंद कर दिया। रिम्पा के गायब होने के कुछ एक महीने बाद इस एरिया में, जिस एरिया में रिम्पा गायब हुई थी, उस एरिया में कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे और इस एरिया में एक बहुत बड़ा वाटर टैंक था जिसके ठीक नीचे पर नाली थी पानी बहने के लिए। तुमने भी देखा होगा वाटर टैंक के ठीक नीचे ओवरफ्लो के लिए या फिर कभी जब पानी ज़्यादा आता है उसके लिए नहर रहती है, वैसी वाली जगह। तो खेलते खेलते इन बच्चों की बॉल इस नाली में गिर गई। नाली में से बहुत ही ज़्यादा गंदी बदबू आ रही थी, तो कोई भी बच्चा यहाँ जाना नहीं चाहता था। पर फिर दो लड़के इस ड्रेन में गए बॉल लेने के लिए। जब उन्होंने नोटिस करा नाली में एक पॉलीथीन बैग दिख रहा था जिसमें से हाथ जैसा कुछ था। ये हाथ किसी बच्चे का ही लग रहा था साइज में। तो ये देखकर ये बच्चे वहां से सीधा चिल्लाकर भाग गए। ये मैटर फिर पुलिस वालों को बताया गया और अब इस चीज़ को देखकर वहां पे बहुत सारी भीड़ जमा हो गई थी। तो पुलिस वालों ने वहां पर आकर इन्वेस्टिगेशन करने की बजाय सिर्फ इस बात को अनदेखा कर दिया और वहां मौजूद 24 आई विटनेस को उन्होंने ये कहा कि तुम इस बात को भूल जाओ, इस चीज़ को भूल जाओ कि तुमने यहाँ पे एक प्लास्टिक बैग देखा था। That hand was clearly visible even from above. तो पुलिस वालों ने बेसिकली इस चीज़ को कवर अप करने का कोशिश करा और ये चीज़ आगे कोर्ट में भी सामने आएगी। पर कोई भी आदमी ऐसे मानता नहीं है किसी भी चीज़ को, तो उन लोगों को एक्सप्लेनेशन देने के लिए पुलिस वालों ने ये कहा कि ये हाथ किसी बच्चे का नहीं है, ये हाथ है किसी जानवर का जो थोड़ा बहुत रिजेंबल कर रहा है एक छोटे हाथ से, इसीलिए फिक्र करने की कोई बात नहीं है, तुम लोग अपने घर वापस चले जाओ। उसके बाद नोएडा पुलिस उस पॉलिथीन बैग को लेकर, उस हाथ को लेकर वहां से गायब हो गई और ये एविडेंस भी हमेशा हमेशा के लिए गायब हो गया। जो मैं तुम्हें बता रहा था अभी कि निठारी में पॉश एरिया है और स्लम एरिया है ना, वो स्लम और वो पॉश एरिया इस ही नहर से, इसी पानी की टंकी से डिवाइड होता है। और इस नाली के ठीक पीछे Sector-31 में एक घर था जिसका नंबर था डी फाइव। सेवेंथ मई 2006 को नंदलाल की 17 साल की बेटी पायल इस ही मकान डी फाइव के सामने गायब हो जाती है। जब रात बहुत ज़्यादा हो गई थी तो उनकी बेटी वापस नहीं आई, तो नंदलाल ने इधर उधर पूछने की कोशिश करी कि आखिर मेरी बेटी गई तो गई कहाँ। और पूछते पूछते उनकी बात एक ऑटो रिक्शा वाले से हुई, जिसने उन्हें कहा कि उसने ही पायल को Sector-31 के डी फाइव हाउस में छोड़ा था। ये ऑटो ड्राइवर पायल को छोड़ने के बाद वहाँ पर रुका था क्योंकि पायल ने उसे ऑटो का किराया नहीं दिया था। और पायल ने उस ऑटो ड्राइवर से कहा कि भैया आप यहाँ पर रुको, मैं अभी पैसे लेकर आती हूँ। उसके ठीक बाद पायल इस फ्लैट डी फाइव में घुसी। जब पायल बहुत देर तक अंदर जाने के बाद वापस नहीं आई तो रिक्शा वाले ने इस घर की बेल बजाई और फिर वहाँ से बाहर आया सुरेंद्र कोहली। ये इस घर का सर्वेंट था जो कि उत्तराखंड से दिल्ली आया था काम ढूंढते हुए। और जब ऑटो वाले ने उसे पूछा कि पायल कहाँ गई तो उसने कहा कि वो तो चली गई थी। But this was not possible क्योंकि ऑटो वाला डी फाइव गेट पर ही बैठा था और उसने पायल को कभी भी वहां से बाहर जाते हुए नहीं देखा था। पर इस बात को टालने के लिए सुरिंदर कोहली ने उससे कहा, ऑटो वाले से कहा कि वो तो पीछे वाले रास्ते से चली गई है। Guys I have lisp so I can not say Surinder Kohli एक साथ, I just say Kohli. और ये बात सुनकर और इस बात को सच मान के ये ऑटो वाला वहां से चले गया। अब ऑटो वाले से ये बात सुनकर नंदलाल जी, जो पायल के पिता थे, पायल के जो फादर थे, वो इस घर में आ गए, डी फाइव में आ गए। वो वहां आए, उन्होंने वहां की बेल बजाई, पर उस घर में कोई भी नहीं था उस समय, या फिर एटलीस्ट कोई उस घर से बाहर नहीं आया। फिर नंदलाल जी बाकी बच्चों की तरह अपनी बेटी की कंप्लेन लिखाने भी गए पुलिस के पास, पर उन्हें भी ये कहकर वहां से भगा दिया गया कि वो एक लड़की है, किसी के साथ भी भाग गई होगी। पर नंदलाल जी ने हार नहीं मानी। पहली बार मना करने के बावजूद भी वो पूरे एक महीने तक, वो पूरे एक महीने तक पुलिस के पास जाते रहे कंप्लेंट लिखाने के लिए, पर उन्हें बार बार ये कहकर वहां से भगा दिया जाता था कि तुम्हारी बेटी किसी लड़के के साथ भाग गई होगी। एंड में कोई और ऑप्शन न दिखते हुए नंदलाल Noida के एसएसपी के पास गए जून 2006 को मदद मांगने के लिए, और एसएसपी से मिलते ही उन्होंने पुलिस को इस केस को ढंग से जांच करने का ऑर्डर दिया। पुलिस को सीधा एक्शन लेना पड़ा और उन्होंने सबसे पहले पायल का फ़ोन ट्रेस करा, जिससे उन्हें यह पता चला कि हाँ, इस घर में 7 मई की शाम तक पायल का फ़ोन एक्टिव था और इस ऑटो वाले के जाने के टाइम पर ही ये फ़ोन डीएक्टिवेट करा गया था। और तो और पायल के फ़ोन रिकॉर्ड्स में लास्ट नंबर सुरिंदर कोहली का ही था।
इसीलिए सस्पिशियस बिहेवियर की वजह से पुलिस ने सुरेंद्र कोहली को अरेस्ट कर लिया था, क्योंकि इस पॉइंट पर सिर्फ सुरेंद्र कोहली का नाम बाहर आ रहा था और क्योंकि सिर्फ वो ही घर में था तो नंदलाल जी को लगा कि इसी ने मेरी बेटे के साथ कुछ करा है, या फिर उनके दिमाग में ये आया कि इस कोहली ने मेरी बेटी को किसी और शहर में भेज दिया है, क्योंकि उस टाइम पर बहुत ज़्यादा ऑर्गन ट्रैफिकिंग चल रही थी, तो this was also one of the possibilities. पर इससे पहले कि इन्वेस्टिगेशन पूरी होती, सुरेंद्र कोहली को उसके मालिक और डी फाइव हाउस के ओनर Moninder Singh पंडेर ने छूट दिला दी एंड वापस से ये केस स्क्वायर वन पर आ गया था। अलेजेडली इस घर में डी फाइव में बस कोहली और एक काम करने वाली माया रहती थी और मोनिंदर यहाँ कभी-कभी आता था बस अय्याशी करने के लिए, क्योंकि Moninder Singh पंडेर की फैमिली उसके साथ Noida में नहीं रहती थी, तो वो कई बार यहाँ लड़कियों को या फिर कॉल गर्ल्स को बुलाता था, उनके साथ रात बिताता और फिर सुबह उन्हें वापस भेज देता था। इसीलिए कोहली बहुत पहले से अपने मालिक की मदद करता था यहाँ बच्चों और औरतों को लाने के लिए, और शायद इसीलिए उसने नंदलाल की बेटी पायल को भी यहाँ बुलाया था। नंदलाल को ये कहकर डिफेम करा गया कि तेरी बेटी क्या काम करती है ये तो तू हमें बता, ये तो पूरे समाज को बता, और तूने ही अपनी बेटी को इस गंदे गंदे कामों में लगाया है, which basically meant that Payal was a sex worker. पर नंदलाल ने इसका जवाब देते हुए कहा कि जो भी मेरी बेटी काम करती है वो हमारी मजबूरी की वजह से है, इससे उसे ढूंढने में कोई कसर नहीं होनी चाहिए। पर कोहली के छूटने के बाद पुलिस ने दोबारा से नंदलाल की नहीं सुनी। Also one more thing, this is alleged, पर कहा जाता है कि जिस थाने में नंदलाल जी कंप्लेंट लिखाने जाते थे, जिस थाने में सुरेंद्र कोहली को अरेस्ट करा गया था, वहाँ Moninder Singh पंधेर के बहुत ही अच्छे रिलेशन थे। शायद इसीलिए जब उन्होंने कोहली को छोड़ने की बात करी तो उसे एकदम से रिलीज कर दिया गया था। Anyways, coming back to this thing, police से परेशान होने के बाद नंदलाल ने as a last resort court के पास जाने की सोची अक्टूबर 2006 को। अब कोर्ट की तो पुलिस को सुननी ही पड़ी और उन्होंने सबसे पूछताछ करनी शुरू करी। तब उन्हें पता चला कि नंदलाल पिछले कुछ महीने से अपनी खुद की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे और उन्हें ये पता चला कि पिछले दो साल में जितने भी बच्चे और औरतें गायब हुई थी वो सभी यहीं Sector 31 के हाउस डी फाइव के सामने ही लाश देखे गए थे। अब पुलिस ने थोड़ा सीरियसली इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करा और वो वापस पहुंच गए उसी नाली पर, उसी टंकी पर जहां से ये सब कुछ शुरू हुआ था। पर इस बार पुलिस को वहां और भी ज्यादा प्लास्टिक बैग दिखे जो कि पूरे इंसानों की हड्डियों से भरे हुए थे। 17 sets of skull and bone मिले थे इन बैग से, जिनमें से 11 लड़कियों के थे और ये सारे के सारे plastic bag again D five के ठीक पीछे थे। It was clear as day कि Moninder Singh Pandher ने ही कुछ करा है यहाँ। तो 29 दिसंबर 2006 को मोनिंदर और कोहली को पुलिस ने अरेस्ट कर दिया, जिसके बाद ड्रेन से नीचे और भी ज़्यादा प्लास्टिक बैग्स निकले, जिनमें अगेन और भी सारे पार्ट्स थे, पर इनमें स्पेसिफिकली बॉडीज़ के हाफ्स थे। पुलिस को एग्जैक्ट नाम भी नहीं पता था विक्टिम्स का, इतने अलग अलग पार्ट्स मिले थे इन बैग्स में। वो बस आइडेंटिफिकेशन डीएनए बेसिस पर कर पा रहे थे, क्योंकि अगेन उन्होंने कोई भी रिपोर्ट नहीं लिखी थी पिछले तीन सालों में। And by body halves I mean कि पेट या छाती से ऊपर का पार्ट ही था इन बैग्स में। अब जैसे ही ये पन्नी और शरीर के पार्ट्स मिलने की बात बाहर आई, ये चीज़ वायरल हो गई न्यूज़ में और पूरे देश को आंसर चाहिए थे कि आखिर हुआ तो हुआ क्या Noida में, जिसके आंसर्स लेने के लिए उन्हें कोहली और पंढेर को ढंग से इन्वेस्टिगेट करना था। इसीलिए इलेवेंथ जनवरी 2007 को पुलिस ने ये केस हैंड ओवर कर दिया सीबीआई को, ताकि वो कुछ सच निकाल सके इन दोनों से, क्योंकि अभी तक ये दोनों कुछ भी नहीं बोल रहे थे। But people were not ready. इनके कन्फेशन के बाद जो चीज़ें बाहर आई वो कोई भी सोच नहीं सकता था, because in some aspects ये दोनों ही आदमी मॉन्स्टर्स थे। दो महीने साठ दिन अरेस्ट में रहने के बाद भी डी फाइव के नौकर कोहली के अगेंस्ट पुलिस के पास कुछ भी सबूत नहीं थे। हाँ, सारे के सारे बैग उनके घर के पीछे ही थे, उनके घर के पीछे नाली में ही गिरे हुए थे, लेकिन ये उन्होंने करा है इस बात का कोई भी सबूत नहीं था। ये प्रूव करने के लिए कि इन बॉडी के टुकड़े कोहली या फिर मोनिंदर ने ही करे थे। पर फिर मजिस्ट्रेट के थ्रू कोहली का कन्फेशन 27 फरवरी 2008 को रिकॉर्ड करा गया और उसका कन्फेशन बहुत ही ज्यादा हॉरिफाइंग था। कोहली कई सारे लोगों को अपने मालिक के घर लोअर करके लाता था, जिनमें नौ लड़कियां, बच्चियां, दो बच्चे और पांच औरतें थी। और ये नंबर सिर्फ कोहली के कन्फेशन से है। जिसके बाद कोहली उन्हें मारकर उनके मरे हुए शरीर के साथ सेक्स करता था। और ये रेप अटेम्प्ट तब था जब वो उनकी बॉडी को किसी ऑब्जेक्ट से मारकर उन्हें अपस्टेयर्स ले जाता था। सो, उसके सारे विक्टिम्स खून से लथपथ होते थे and he still didn't stop. वो सभी बॉडियों को सीढ़ियों से ऊपर वाले बाथरूम में ले जाता और बाथ टब में रख देता। वो उन बॉडीज को काट देता, जिनमें से कभी-कभी वो कुछ पार्ट्स अपने पास ही रख लेता था और बाकी पार्ट्स को वो प्लास्टिक बैग में डालकर अपने बंगलों के पीछे फेंक देता था। When I read this thing, my stomach sank. Seriously, हम सभी ने अपनी ज़िंदगी में घर के पीछे या फिर साइड में कभी ना कभी प्लास्टिक बैग में कूड़ा फेंका है, एक ना एक बार तो पक्का फेंका है। तो कोहली ने ऐसा ही इन इंसानों के पार्ट्स के साथ करा। वो इन इंसानों को अपने घर के पीछे फेंक देता था कूड़ा समझ के। फिर जो पार्ट्स वो अपने पास रखता उन्हें वो पकाकर या फिर कभी-कभी कच्चा ही खा जाता था, ताकि घर में कोई भी एविडेंस ना रहे उसके अगेंस्ट।
तो मैंने उसी टाइम तुरंत काट करके और इसका मैंने बाजू और ये सीने का एक पीस भी खाया था।
अच्छा।
हाँ जी, जो मैंने घर में ही मतलब किचन में बनाया था।
जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि Moninder Singh Pandher की फैमिली उसके साथ Noida में नहीं रहती थी, उसके साथ सिर्फ कोली और माया रहती थी जो उसकी गार्डनर थी। और ये सारे के सारे खून हुए थे सुबह नौ बजे से लेकर शाम चार बजे तक। कोली के हिसाब से वो अपने मालिक को इन सारी लड़कियों के साथ फिजिकल होते हुए देखता था और फिर ये चीज़ बार बार देख देख कर उसके अंदर भी ये इच्छाएं जागने लगी। But unlike Moninder, Koli took this thing to extreme और उसने बहला फुसलाकर जो भी लोग अपने घर में लाए थे उन्हें घर में ही मारा था, which is kind hard to believe and it is not possible. This part is so weird क्योंकि बीस से ज़्यादा लोगों का कत्ल हुआ था इस घर में जिसको कोली ने अकेले मारा था according to him only. But then घर में दो लोग और थे और उन्होंने कभी भी इस केस के खुलने तक कभी भी इस बारे में नहीं सुना था या फिर किसी लड़की की चीख नहीं सुनी थी। डॉक्टर विनोद कुमार जो कि चीफ मेडिकल सुपरिटेंडेंट है, उनका ये कहना है कि जिस प्रिसीजन से इन बॉडीज़ को काटा गया था उससे ये हिंट मिलती है कि यहाँ सभी कत्ल के पीछे ऑर्गन ट्रेडिंग का मोटिव था। पर इससे फिर कोली का कन्फेशन अलग था, उसने तो ये सब कुछ वाइल्ड फैंटेसीज और इल्यूजन की वजह से करा था। एट दिस पॉइंट ये केस बहुत ही ज़्यादा मेसी हो गया था क्योंकि कुछ लोगों को विनोद कुमार की वजह से ये लग रहा था कि शायद से इसमें और ज़्यादा लोग भी इन्वॉल्व हैं और जनता की प्रेशर की वजह से पुलिस इन्वेस्टिगेशन पर और भी ज़्यादा कड़ी नज़र रख रही थी। इधर एक सर्च इतने बड़े केस में कन्वर्ट हो गई थी और दूसरा कोली और मुनिंदर का मोटिव ही क्लियर नहीं हो पा रहा था किसी को भी, ना ही इनका कोई पैटर्न था लोगों को अगवा करने में। दूसरा, कोली ने खुद कहा था कि उसने सारे खून दिन में करे थे, तो किसी ने भी पहले कुछ कैसे नहीं सुना। एंड वन मोर थिंग कि किसी ने भी कैसे कभी बॉडीज को ड्रेन में फेंकते हुए नहीं देखा और ना ही किसी ने आस पड़ोस में फाउल स्मेल की कंप्लेंट करी, क्योंकि जब बॉडी सड़ती है तो उसमें से बहुत गंदी बदबू आती है। तो एंड में पुलिस को लगा कि शायद से ऑर्गन ट्रेडिंग की वजह से ही ये सारे के सारे कत्ल करे गए थे, क्योंकि इसमें बहुत ही सारी बॉडीज थी। बहुत सारी बॉडीज ऐसी थी जिसमें से टॉर्सो मिले थे, पर इससे ये भी पॉसिबल था कि किसी और आदमी का इन्वॉल्वमेंट होगा इसमें, क्योंकि अगर ऑर्गन ट्रेडिंग हो रही है Noida में भी तो आदमी को घर से हॉस्पिटल ले जाने में किसी ना किसी का हाथ तो होगा ही। तो फिर Noida पुलिस लग गई इस एंगल को चेक करने के लिए। हर एक हॉस्पिटल में जाके उन्होंने पूछताछ करी कि किसने ऑर्गन डोनेट करा और किसने ऑर्गन रिसीव करा। But again this perspective was a lost cause, क्योंकि ये चीज़ पिछले तीन साल से होते हुए आ रही थी। बट then 2009 फरवरी में कोली को सीबीआई ने डेथ सेंटेंस सुना दी थी रिम्पा हल्दर के रेप और मर्डर केस के लिए, और दिसंबर में दोनों मुनिंदर और कोली को डेथ सेंटेंस सुना दी गई थी इलाहाबाद कोर्ट से, जिसके कुछ समय कस्टडी में रहने के बाद सुनिंदर कोहली और उसके मालिक Moninder Singh दोनों का नार्को टेस्ट हुआ, जिसमें जेलर के अकॉर्डिंग ये दोनों बहुत ही ज़्यादा कोऑपरेटिव थे और इस नार्को टेस्ट से ये सामने आया कि कोहली ने ही सभी लोगों को मारा था। But the weird thing here was कि नार्को टेस्ट में यह भी साबित हो गया दैट Moninder Singh की इन किलिंग्स में कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, उसको इन किलिंग्स के बारे में कुछ पता नहीं था। सुरेंद्र कोहली ने भी ये कन्फेस करा था शुरुआत में भी और नार्को टेस्ट में भी कि सारे के सारे खून उसने खुद ही करे थे, या तो गला दबाकर या फिर चाकू या किसी बर्तन से मारकर। कोहली भी अपने मालिक के तरह लड़कियों को इस घर में लाया करता था और एक दिन जब इन्हीं में से किसी एक लड़की ने कोहली को नामर्द बोल दिया तो उसका गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और उसने उस लड़की को गला दबाकर मार दिया। एंड इसी इंसिडेंस की वजह से something switched in his brain. फिर वो छोटे लड़के लड़कियों को लोअर करता, अपने घर लाता, उनका शोषण करता और फिर उन्हें मार देता। और फिर धीरे धीरे उसने इन बच्चों को मार कर खाना भी शुरू कर दिया था। Now this was in 2009। उसके बाद इन दोनों ने बहुत सारे घोटाले करे। Lawyers saved them from death penalties, stating कि उनके ऊपर अभी भी कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं था, इवन दो कोहली ने खुद कन्फेस करा था कि उसने ही सबको मारा था। और लास्ट में कोहली और पंढेर को मेरठ में अरेस्ट कर दिया गया जेल में। The court announce life imprisonment to Kohli under IPC 364 and death under IPC 302, while the other accused Maninder has been sentenced to 7 year imprisonment under section 5. So इसी वजह से अपने 7 साल की सज़ा काटकर Moninder Singh Pandher अब खुला घूम रहा है। यहाँ पर यह पॉसिबिलिटी आ रही थी शुरुआत में कि Moninder Singh Pandher ने ही सारे कत्ल करे हो और अपना सारा इल्ज़ाम अपने नौकर पर लगा दिया, उसे पैसे खिलाकर या फिर उसे धमकाकर उसने सारा इल्ज़ाम कोहली पे लगा दिया। पर अब इस केस को कई सारे साल हो चुके हैं और I think कि अगर कोहली ने उसे उस समय बचाया भी होता तो डेथ पेनल्टी मिलने के बाद वो सच उगल ही देता। Noida पुलिस की नेग्लिजेंस की वजह से भी इसमें बहुत सारे लोगों की जानें चली गई, क्योंकि अगर वो शुरुआत में एक्शन ले लेते तो शायद ज़्यादा लोगों की जानें ना जाती। पर अलेजेडली इस केस में बहुत ज़्यादा करप्शन भी रोल प्ले करता है, so I don't know how much that would have helped. But what do you think, who actually killed these people and these kids? हम दो सस्पेक्ट के बारे में ही बात करते हैं, सो वाज इट कोहली और वाज इट पंढेर? पर इसी के साथ निठारी कांड अभी यहीं पे समाप्त होता है। Before you go I would just like to request you all कि सबसे पहले तो please go listen to my song, and second thing is that कि अगर आपको true crime documentaries देखना पसंद है then please subscribe to me, because I try to make these as informative as I can and as simple to understand as I can. And also thank you so much for 700k. जिस दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दिन 7 लाख हो गए हैं मेरे। Thank you so much guys. With that I hope you guys are happy, I hope you guys are healthy. Please keep your loved ones very close to you guys, and I will see you very very soon. Bye bye.